हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने साइट को Google Search Console में ऐड कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप किस तरह से वहां पे वेरीफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है मेरा टेक्निकल खिरोधर नाम के एक वेबसाइट, ठीक है। इसको मैं आप सभी को लाइव वेरीफाई करके दिखाने वाला हूँ Google Search Console में, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है आपको Google Search Console, या फिर दोस्तों Search Console भी लिख सकते हैं। ये फर्स्ट नंबर पे खुल जाएगा, इसको जस्ट आपको ओपन कर लेना है। अब फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ कुछ इस तरह से इंफॉर्मेशन खुल जाएगा। अब दोस्तों क्यों ऐड करना चाहिए उसके लिए यहाँ पे your performance on Google search console. Basically दोस्तों ये एक तरह से स्कैनिंग करता है और आपका जो भी रहता है मतलब कि इशू वगैरह फिक्स करता है और ट्रैफिक लाने में यहाँ से मदद होता है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों ये चीज़ करना बहुत ज़रूरी है, अपने साइट को ऐड करना यहाँ Search Console में बहुत ज़रूरी है। तो स्टार्ट नो वाले ऑप्शन के ऊपर जस्ट हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आप सभी को मिल जाता है, एक डोमेन और दूसरा URL prefix. तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके ऊपर। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना साइट का URL एंटर करना है। तो आपका साइट का जो URL है वो देख सकते हैं यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसको हम क्या करते हैं, जस्ट कॉपी करते हैं और Google Search Console में यहाँ पे हम ऐड करते हैं, पेस्ट करते हैं बेसिकली। अब यहाँ कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर जस्ट दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। अब ये दोस्तों कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं HTML tag और यहाँ पे और भी मिल जाते हैं google analytics, Google tag manager. तो आपको यहाँ पे ये वाला क्लिक करना है इसके ऊपर, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि wordpress में जाके आप कहाँ पे ऐड करोगे इसको। Copy the meta tag below and paste into your site home page, it should go in the head. यहाँ पे दोस्तों हेड सेक्शन के अंदर में बिफोर the body, body से पहले और हेड सेक्शन के बाद आपको बीच में इसको पेस्ट करना है। तो जस्ट यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको कॉपी कर लेंगे, ठीक है। ये हम कॉपी कर लिए। अब दोस्तों आपको अपना साइट को लॉगिन करना है, मतलब कि wordpress को लॉगिन कर लेना है, ठीक है। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे अपेरेंस वाला। अपेरेंस वाले ऑप्शन के नीचे यहाँ पे आपको एक मिल जाएगा option theme file editor. Just friends इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको ढूंढना है हेडर PHP। यहाँ पे हेडर डॉट PHP आप सभी को दिख रहा होगा। जस्ट फ्रेंड्स इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे यहाँ पे कोडेज आप सभी को दिख रहे होंगे, ठीक है। तो हेड आपको खोजना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स ये जो है आपको दिख रहा होगा, ये तेरह नंबर पे आपको दिख रहा है हेड HTML यहाँ पे दिख रहा है और हेड दिख रहा है, ठीक है। और ये यहाँ पे हेड इधर दिख रहा है और बॉडी से पहले, ठीक है। तो आप इसे यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इसको क्या करते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहीं पे हम इसे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है।
ये रहा फ्रेंड्स, हम यहाँ पे पेस्ट कर दिए। फ्रेंड्स अपडेट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे चले जाना है। यहाँ पे जैसे ही जाएंगे तो आपको यहाँ पे जो आपने यहाँ से कॉपी किया था, ठीक है, ये वाला कॉपी करके आपने वहाँ पे डाला था, तो दोस्तों यहीं पे आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अब थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। अब दोस्तों देख सकते हैं ऑनरशिप वेरीफाइड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, गो टू प्रॉपर्टी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह से आ चुका है। स्टार्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और इस तरह से यहाँ पे दोस्तों डाटा आपका देखना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों फुल अगर आपको डाटा नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे दोस्तों एक दो दिन यहाँ पे लगेंगे। उसके बाद उसके बाद दोस्तों गूगल जो है एनालाइज करेगा आपकी जो भी वेबसाइट है उसको और यहाँ पे फुल डाटा दिखाना शुरू कर देगा। तो ये था दोस्तों आज का प्रोसेस कि किस तरह से आप अपना जो भी मतलब कि वेबसाइट है उसको Google Search Console के साथ वेरीफाई कर सकते हैं, कैसे ऑनरशिप वेरीफाई कर सकते हैं या ऐड कैसे कर सकते हैं, ये टॉपिक था, ठीक है। इसके ऊपर आप सभी को पूरी पूरी जानकारी मिल गया होगा। नेक्स्ट प्रोसेस रहेगा दोस्तों sitemap कैसे सबमिट कर सकते हैं आप, ठीक है, ताकि दोस्तों जो भी आपका वेबसाइट है वो सही से रैंकिंग करना गूगल पे शुरू हो जाए, ठीक है। तो चैनल पे दोस्तों अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। Thank for watching this video.